स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल स्वाराफसर मैथमेटिक्स में यहां पर जो सीरिज चल रहे हैं उसके अकॉर्डिंग आपको SSE, GD, SSE, SI या कोई भी परिच्छा की तयारी कर रहे हैं और यहां पर KVS, NVS जो भी सुपर्टेट एकजामस आने वाले हैं उनको देखते हुए इस सीरिज का यहां पर आयोजन किया रहा है दोस्तो तो इस क्लास में हम बात करने वाले हैं विश्व के सबसे बड़े लंबे और सबसे सरवाधिक उचे सभी तरह के जो विश्व में ख्याती अरजित इस्थान हैं और भ्यक्ति हैं उनके बारे में यहां पर बात की जा रही है तो दोस्तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा इसके मत कीजिएगा यह वीडियो आपके लिए एक नमबर पक्का जरूर देने वाली है और इस वीडियो में 100 को को खबर किया जाएगा वो भी फटा फटा फट की तैयारी बिल्कुल बेसिक से कराई जा रही है यदि आप उसको करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लें चलते हैं क्वेशन की तरफ क्वेशन है विस्व में सरवाधिक बड़ा चोटा लंबा और उंचा क्वेशन है आता है आपका पहला क्वेश आता है विस्व का सबसे चोटा महाधूईप कौन सा है तो सबसे चोटा महाधूईप में और चाइना और इंडिया सबसे आगे हैं दोस्तो जनसंख्या की दृस्टी से सबसे बड़ा महासागर कौन सा है तो प्रशांत महासागर सबसे बड़ा महासागर है कौन सा महासागर है दोस्तों प्रशांत महासागर सबसे बड़ा महासागर है कौन सा महासागर प्रशांत महासागर सबसे बड़ा है तो सबसे गहरा भी होगा दोस्तों प्रशांत महासा सबसे बड़ा महासागर सबसे गहरा महासागर भी है और सबसे गहरे महासागर की जो सबसे गहरी जो खाई है वो जो सबसे गहरा प्रसांद मारियाना ट्रेंच को सबसे गहरा गर्त कहा जाता है सबसे बड़ा नगर छेतरफल की दरस्टी से यहाँ पर सबसे बड़ा नगर की बात की गई है तो दोस्तो इसे आप हमें कमेंट करके बताएंगे कमेंट करके बताएंगे कि सबसे बड़ा नगर छेतरफल की दरस्टी से बिस्तो का सबसे बड़ा नगर छेतरफल की दरस्टी से कौन सा है दोस्तो उसे आप कमेंट करके हमें बताएंगे सबसे बड़ा देश सबसे बड़ा देश कौन सा है छेतरफल की दरस्टी से तो सबसे बड़ा देश रूस है और दोस्तो रूस के बाद आपके जो देश आते हैं उनमें से हमारा जो देश है भारत उसका जो नंबर आता है तो छेतरफल की दरस्टी से शातमे नंबर पर भारत विराजमान है दोस् दोस्तो तो वह वैटिकन सिटी सबसे चोटा देश होगा दोस्तो सरवाधिक जनसंख्या बाला देश कौन सा है मैंने पहले ही क्वेशन में आपको बताया था कि एसिया महादुई में दो देशों की जनसंख्या सबसे जादा है और नंबर एक पर आता है चीन और दूसरे पर भारत तो दोस्तो इसी तरह से अगर जनसंख्या बढ़ती रही तो भारत सबसे पहले प्रथम इस्थान पर पहुंच जाएगा जनसंख्या की द्रस्टी से दोस्तो तो यहां पर सरवाधिक जनसंख्या का देश कौन सा है दोस्तो यहां पर चीन सरवाधिक जनसंख्या का द नियून्तम जनसंख्या गनत्व अंटार्क टिकापर नियून्तम जनसंख्या गनत्व है सरवादिक जनसंख्या गनत्व वाला देश कौन सा है तो सरवादिक जनसंख्या गनत्व वाले देश की अगर बात की जाती है दोस्तों तो सिंगापूर सरवादिक जनसंक्या गनत्वाला देश है अगला प्रश्ण है सरवादिक आवादि वाला नगर कौन सा है तो सरवादिक आवादि वाला नगर टोकियो है दोस्तों यहां टोकियो टोकियो जो के जापान में है जापान में है टोकियो तोक्यो जापान का एक सहर है सरवादिक आवादी वाला नगर है और सबसे कम आवादी वाला नगर है और यह चेतरफल की दरश्टी से भी सबसे कम चेतरफल वाला नगर है सबसे लंबी सीमा वाला देश कौन सा है तो कनाडा की सबसे लंबी सीमा है इस तरह से ये कनाडा की सीमा है सबसे लंबी सीमा वाला देश है ये कनाडा ये बहुत पतला पतला गया है और बहुत एरिये में फैला हुआ है तो यह सबसे लंबी सीमा वाला देश कनाडा कहलाता है नेक्श आता है सबसे छोटी सीमा वाला देश है जिब्राल्टर जिब्राल्टर जो है सबसे छोटी सीमा वाला देश है जिब्राल्टर की जो संधी है आपकी वह सबसे छोटी सीमा वाला देश है सरवादिक सीमा वाला देश कौन सा है तो चीन की सीमा जो तेरे देशों के साथ लगती है चीन देश की सीमा कितने देशों के साथ लगती है दोस्तों तेरे देशों के साथ लगती है तो सरवादिक सीमा वाला देश चीन है इस पर ये मत भूलिएगा कि यहाँ पर जो सरबादिक सीमा वाला देश है आपका रूस सबसे बड़ा छेतरफल की दरस्टी से रूस जो है आपका छेतरफल की दरस्टी से सबसे बड़ा देश है तो उसकी सीमा सबसे अधिक देशों से मिलती हो कि ऐसा नहीं है दोस्तों यहाँ पर चीन की जो सीमा है तेरे देसों से मिलती है चीन की सीमा जो मिलती है तेरे देसों से मिलती है रूस की नहीं मिलती है सबसे अधिक जो मिलती है चीन की मिलती है सबसे बड़ा दूइप कौन सा है दोस्तों सबसे बड़ा दूइप जो है ग्रीन इसको दोस्तों आदा मत पढ़िएगा आदा पढ़ोगे तो दिक्कत हो जाएगी दोस्तों यहाँ पर सबसे बड़ा प्रायदीप की बात की गई है और पिछले प्रस्टन में जो बात की गई थी वहाँ दूइप की बात की गई थी दूइप में दोस्तों ग्रीन लेंड आए था क्यांगे यहां पर games हुए थे इस वज़े से इंडोनेशिया की राजधानी जकारता में हुए थे तो सबसे बड़ा बार द्वीब समू कौन सा है दोस्तों इंडोनेशिया faisait और सभसे बड़ा नदी ढाइब कौन सा है तो नदी पुत्र नदी कहां से होकर बहती है और ब्रह्मपुत्र नदी कहां जाती है तो असम आपका ब्रह्मपुत्र नदी असम कहां पर है या आप हमें कमेंट करके बताईए दोस्तों के असम कहां पर है नेक्स आता है सबसे बड़ा डेल्टा कहां पर है तो डेल्टा सबसे बड़ा तो सबसे बड़ा जो डेलता है और ब्रह्मपुतर अगंगा नदी के मिलान पर बनता है दोश्टो यहां पर और सबसे लंबी नदी कौन सी है तो मिस्र की जो नादी है नील नदी सबसे लंबी नदी है विस्वा की सबसे लंबी नदी के नाम से जाना जाता है और सबसे चौड़ी नदी जो है वह अमेजन नदी है विश्व की सबसे चौड़ी नदी अमेजन नदी है सबसे लंबी नदी है तो नील नदी है जो मिस्र की नदी है और इसको मिस्र का बरदान भी कहा जाता है नील नदी को मिसर का बरदान भी कहा जाता है नील नदी का बरदान कहा जाता है किसको कहा जाता है मिसर को सबसे बड़ी नदी चौड़ी एवंबल की द्रस्टी से जो सबसे बड़ी नदी है दोस्तो मैंने आपको अभी बताया था दोस्तो तो यहाँ पर अमेजन नदी जो दक्षड अमेरिका की नदी है अमेजन अमेजन नदी जो है दक्षड अमेरिका की सबसे बड़ी चोड़ी छेत्रफल की द्रस्टी से है सबसे बड़ी नदी कही जाती है नेक्स्ट आता है सबसे छोटी नदी कौन सी है तो D नदी संयक तुराष्ट अमेरिका की जो नदी है D नदी वह सबसे चोटी नदी है दोस्तों सबसे बड़ा सागर की यहां पर बात करते हैं तो दक्षडी चीन सागर सबसे बड़ा सागर कहा जाता है सबसे बिसाल उपसागर कौन सा है तो हडसन उपसागर सबसे बड़ा के नाम से जाना जाता है नेक्स आता है सबसे चोटा पक्षी सबसे चोटा पक्षी की बात की जाती है तो हमिंग बर्ड सबसे चोटा पक्षी होती है दोस्तों सबसे चोटा पक्षी होती है हमिंग बर्ड और सबसे लंबी सहायक नदी सबसे लंबी सहायक नदी तो मैंडिरा वह सबसे लंबी सहायक नदी है और अमेजन नदी कहां पर है दोस्तों अभी मैंने वात की थी एक मिनट भी नहीं हुआ है तो अमेजन नदी आपकी धक्षडी अमेरिका की नदी है अमेजन नदी या नदी प्रभाः की दृष्टी से सबसे बड़ी नदी में आती है और सबसे लंबी नदी में जो आती है आपकी नील नदी आती है सबसे ब्यस्त ब्यापारिक नदी कौन सी है दोस्तों सबसे लंबी ब्यापारिक नदी से सबसे ज़्यादा ब्यापार किया जाता है दोस्तों तो वह कौन सी नदी है सबसे लंबी ब्यापारिक नदी दोस्तों यहाँ पर दिया है सबसे लंबी ब्यापारिक नदी तो रायन नदी जो जर्मनी की नदी है वह सबसे लंबी ब्यापारिक नदी है दोस्तों नेक्स्ट आता है अंता सागरिय नदी अंता सागरिय नदी कौन सी है तो क्रॉम बेल धारा क्रॉम बेल धारा अंतर सागर नदी है next आता है सबसे बड़ा मुहाना सबसे बड़ा मुहाना कौन सा है दोस्तों सबसे बड़े मुहाने की अगर बात की जाए तो ओब नदी का मुहाना जो रूसम है सबसे बड़ा मुहाना है next आता है सबसे बड़ी नहर सबसे बड़ी नहर कौन सी है नदी की अगर बात की जाए तो सबसे बड़ी नदी प्रवाह की दृस्टी से जो है वह सबसे बड़ी नदी अमेजन नदी है जो दक्षिडी अमेरका में पाई जाती है और सबसे लंबी नदी है वह नील नदी है सबसे लंबी नदी नील नदी जो मिस्र की नदी है और यहां नहर है सबसे ब्यस्त नहर कौन सी है सबसे ब्यस्त नहर कील नहर को कहा जाता है सबसे ब्यापारिक नदी जो सबसे ब्यापारिक जो नदी थी वह राएन नदी थी दोस्तों यहां पर राएन नदी जर्मनी की थी और यहां सबसे ब्यस्त नहर की बात की जाती है तो कील नहर है सबसे बड़ी जील सबसे बड़ी जील की अगर बात की जाए तो कैस्पियन सागर है कैस्पियन सागर सबसे बड़ी जील है और यह रूस में है यह खारे पाने के लिए प्रसिद है सबसे बड़ी जील खारे पाने के लिए प्रसिद है कैस्पियन सागर यह कहां पर है दोस्तों यह रूस में है नेक्स्ट आता है सबसे बड़ी ताजे पानी की जील सबसे बड़ी ताजे पानी की जील तो सुपीरियर जील है और सुपीरियर जील का कहां पर है दोस्तों इस्थित है तो वह अमेरिका में इस्थित है या मीठे पानी के लिए और ताजे पानी के लिए प्रसेद जील है सुपीरियर जील कहां पर है दोस्तो अमेरिका में और कैस्पियन सागर जील कहां पर है दोस्तो वह रूस में है वह खारे पाने के लिए है सबसे गहरी जील सबसे गहरी जील की यहां पर बात की जाती है तो बैकाल जील सबसे गहरी जील है रूस जो रूस में है बैकाल जील वह सबसे गहरी जील है जील के अंदर जील जील के अंदर जील तो मैनी टू कनाडा मैनी टू है जो कनाडा में इस्थित है मैनी टू जो जील है जील के अंदर भी जील है वह मैनी टू नाम है उसका और वह कनाडा में है नेक्स आता है सरवादिक उचाई पर इस्थित नौकायन जील तो सरवादिक उचाई पर इस्थित है जो टेटे काका के नाम से जानी जाती है टिटिका का जो दक्षिडी अमेरिका में है जो सरवाधिक उचाई पर इस्थित है और यहां इसमें नौकायन भी होता है नेक्स आता है सबसे बढ़ा लैगून सबसे बढ़ा लैगून तो लैगूआ डॉस पैटोस ब्राजील में इस्तित आहे लैगूआ डॉस पैटोस यह सबसे बढ़ा लैगून है आता है सबसे उचा जल प्रपात या जर्णा दोस्तों यहां जर्ने की Beatt कि गई है जो कि सबसे बड़ा जल प्रपात है तो एंजल jaun जाता है और इसको साल्टो एंजल के नाम से भी जाना जाता है यह दोस्तों किस नदी पर है तो यह कौरूना नदी पर है कौरूना नदी पर है और यह बैने जुएला में इस्थित है कहां पर इस्थित है दोस्तों सबसे बड़ा जर्ना बैने जुएला में इस्थित है नेक् सबसे बड़ा ज़रना सबसे बड़ा ज़रना जो आपना से एंजिल है जो कोरुना नदी पर है और बेनेजवेला में है सबसे बड़ा जल प्रपात सबसे बड़ा जल प्रपात वो ग्वायरा है ग्वायरा जो एल्टो पराना नदी पर इस्थित है सबसे बड़ा जल प्रपा तो ग्यानों जोनते दोस्तों कातर वेंगे लाउस में बैसलोगों में वक्तिंक करें के जाना जाता है ज्सेक्स एनावी भगानडीकों मैं और मह export ग्रीनड इवं बेफिन क्ली दोणों B जोड़ता है स सेरे इनावीं बार्थ सबसे बड़ी जो जल संधी नेक्सत राता है तो सबसे बड़ी जो जल संधी है यूनान एवं योविया दुईब में के मद्या झागर में इस्थित है यूनान एवँ म योबिया दोनों को जोड़ता है next आता है question सबसे बढ़ा गल्फ, सबसे बढ़ा गल्फ, तो मेकसिको का गल्फ सबसे बढ़ा गल्फ है सबसे विसाल जलसंदी है टार्टर जलसंदी नेक्स आता है सबसे चौड़ी जो जलशंदी है वह डेविस जलसंदी है greenland और बेफिन को जोड़ती है सबसे उल्याट परवत सिखर सबसे उल्याट परवत सिखर मांटेइन एवरेस्ट है जो भारत के ही पड़ोसी देश में है माउंट एवरेस्ट की जो चोटी है वो सबसे उची परवत चोटी है दोस्तों और इसे हिमाले के नाम से जाना जाता है हिमाले की सबसे उची परवत चोटी है माउंट एवरेस्ट की जो है और वह नेपाल में इस्थित है सबसे मूची परवतमाला कौन सी है तो सबसे उची जो परवतमाला है वह दोस्तो हिमाले है हिमाले परवतमाला सबसे उची चोटी है जिसकी सबसे उची चोटी का नाम माउंट एवरेस्ट है और यह हिमाले कहां पर इस्थित है तो एसिया में सबसे लंबी परवत माला कौन सी है तो सबसे लंबी परवत माला एंडीज है एंडीज दक्षिडी अमेरिका की सबसे लंबी परवत माला है दोस्तो कहां की है परवत माला एंडीज दक्षिड अमेरिका की सबसे उचा पठार दोस्तों सबसे उचा पठार की बात की गई है तो तिबबत का पठार इसको पामीर का पठार भी कहा जाता है सबसे उचा पठार है सबसे नीची पहाड़ी कौन सी है दोस्तों तो सबसे नीची पहाड़ी की बात की जायती है तो बुकिट टॉमसन बुकिट टॉमसन बुकिट टॉमसन बुकिट टॉमसन बुकिट टॉमसन बुरुनेई की जो पहाड़ी है दोस्तों सबसे नीची पहाड़ी है सरवादिक उचा ज्वाला मुखी कौन सा है तो माउंट कॉटो पैक्सी बहुत ही महत्वपूर प्रशन है माउंट कॉटो पैक्सी सरवादिक उचा ज्वाला मुखी माउंट कॉटो पैक्सी के नाम से जाना जाता है माउंट कॉटो पैक्सी इक्वाडोर में इस्थित है जो दक्षिडी अमेरिका में है दोस्तो कहां पर इस्थित है दोस्तो दक्षिडी अमेरिका में इक्वाडोर में इस्थित है माउंट कॉटो पैक्सी जो सरवादिक उचा ज्वाला मुखी है दोस्तो अगर वीडियो अच सबसे बिसाल ज्वाला मुखी कौन सा है दोस्तों तो मौना लोवा हवाई दूइप पर इस्थित है सबसे बिसाल ज्वाला मुखी है सबसे बड़ा ज्वाला मुखी है दोस्तों इस ज्वाला मुखी को सबसे बड़ा ज्वाला मुखी कहा जाता है मौना लोवा जो हवाई सबसे उचा बाँ सबसे बड़ा बांद बनाया गया है , तो GND कूली बन जो कोलंबिया नदी पर बना गया दोस्तों कहां बनाया गया है यह अमेरिका में बनाया गया है ग्रांड कुली बान सबसे लंबा रेलवे प्रेट फॉरम सबसे लंबा रेलवे प्लेट फॉरम यह सबसे लंबा विश्व का सबसे लंबा railway platform है तो यह दोस्तों गोरकपुर उत्तर प्रदेश भारत में है यह दोस्तों कहां पर है गोरकपुर में उत्तर प्रदेश में और यह कहां पर है भारत में यह पहले खड़कपुर में था तो खड़कपुर में अब यह छोटा रहे गया है और गोरकपुर में खड़कपुर से भी बड़ा प्लेट फॉर्म बना दिया गया है तो यह उत्तर प्रदेश में है उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश कहां पर है आपका भारत देश में नेक्स आता है सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन सबसे बड़ा रेलवे सबसे लंबा कौन सा है रहें सर्वादिक उंचाई पर रेलेवे स्टेशन कौन सा है ? सॉनदोर बोली बिया इस्टित है साँनद्ल जो बोली बिया में इस्तित हैं सरवादिक उचाई पर है railway station next आता है सबसे बड़ी रेल सुरंग कौन सी है तो सीकन रेल सुरंग है सबसे बड़ी रेल सुरंग जो के जापान में है सीकन रेल सुरंग सबसे बड़ी रेल सुरंग कहां पर है दोस्तो जापान में है next आता है सबसे बड़ी सडक सुरंग कौन सी सबसे बड़ा सड़क पल कहां पर है नैक्स आता है सबसे बड़ा सड़क पुल तो सबसे बड़ा सड़क पुल है जो पटना भिहाँेर प्रिवियरियन राजमार्ग है दोस्तों नेक्स आता है सबसे उचा नहर सबसे उचा नहर कौनसा है तो सबसे उची नहर Baltimore हो किया दोस्तों तो यहां प्रीपेट दल्दल सइब्रिया जहितर मैं फिस से सब्से बड़ा रेगिस्तां सब्से बड़ा sama एसिया का सब्से बड़ा रेगिस्तां जोボ Congol rescue इस्थित делать मैं सब्से थंड़ा प्रदेश्ट कोंसा है तो बोस्टॉक है सब्से थंड़ा प्रदेश्ट और यहाँ पर अन्टार्क्तिका में यह ठंडा प्रदेश है अंटार्क टिका में बर्फ पढ़ती है दोस्तों इसलिए यहां पर यह सबसे ठंडा प्रदेश है नेक्स्ट आता है सबसे बड़ी मस्जिद कहां पर है तो सबसे बड़ी मस्जिद मस्जिद अलहराम मक्का सौदी अरम में सबसे बड़ी मस्जिद है मक्का में कहां पर है दोस्तों मक्का में सबसे बड़ी मस्जिद है मस्जिद अलहराम का उसका नाम है सबसे उची मस्जिद यहाँ सबसे बड़ी मस्जिद की बात की गई है और यहाँ पर सबसे उची मस्जिद की बात की गई है तो सबसे जो बड़ी मस्जिद है मक्का में है, सौधी अरब में और सबसे उची जो मस्जिद है वो सुल्तान हसन मस्जित काहरा मिस्र में है दोस्तों कहां पर है मिस्र में सुल्तान हसन मस्जित काहरा सबसे उची मीनार कहां पर है दोस्तों तो मीनार की अगर बात आ जाती है तो यहां पर कुतुब मीनार सबसे उची मीनार है कुतुम मीनार किसी न किसी तरह से questions में आती रहती है कि किसने इसका निर्माड करवाया किसने इसका निर्माड पूरा करवाया कुतुम मीनार कहां पर इस्थित है कुतुम मीनार की उचाई कितनी है और सबसे उची मीनार कौन सी है तो इस तरह के questions से कुतुम मीनार हमेशा घेर में रहती है दोस्तो यहां पर next question है सबसे बड़ा गिरजाघर कौन सा है तो सबसे बड़ा गिरजाघर की बात की जाती है तो सबसे बड़ा गिरजाघर इटली में है दोस्तो बेसिलिका ऑफ सेंट पीटर वैटिकन यह इटली का सबसे बड़ा गिरजाघर है next आता है आपको स सबसे बड़ा महल सबसे बड़ा महल सबसे बड़ा महल कहां पर है दोस्तों तो आप ने सुना ही होगा दोस्तों कि बुर्ज biggest सबसे उची बिल्डिंक जो 829.84 मीटर की उचाई की है 829 दोस्तो 829 मीटर और यहां पर 829.84 मीटर की उचाई की यह बिल्डिंग है सबसे लंबी दीबार सबसे लंबी दीबार आए है आगया होगा आपको नाम याद सबसे लंबी दीबार कहां की दीबार है सबसे बड़ा स्टेडियम मैच खिलने वाले सभी दोस्तों के लिए यह याद आगया होगा कि सबसे बड़ा स्टेडियम कहां पर है सबसे बड़ा स्टेडियम कहां पर है तो स्टार होव स्टेडियम प्राग चैक में सबसे बड़ा स्टेडियम है और भारत में जो सबसे बड़ा स्टेडियम है दोस्तो क्रिकेट स्टेडियम है मोटे रा स्टेडियम के नाम से जाना जाता था और उसका नाम बदल कर स्री नरेंद्र मोधी क्रिकेट स्टेडियम स्री नरेंद्र मोधी स्टेडियम रख दिया गया है दोस्तों वह कहां पर इस्थित है वह अहमदाबाद में इस्थित है दोस्तों सबसे बड़ा इंडोर स्टेडियम कहां पर है सबसे बड़ा इंडोर स्टेडियम सुपर डूम लूसी नाया लूसी याना सुपर डूम लूसी याना सैयुक्त राज यमिरका में इस्थित है दोस अच्छी खबर की बात है यहां पर मासिन राम मासिन राम मासिन राम जो भी मासिन राम में रहने वाले हैं उन्हें पता होगा कि सबसे ज़्यादा बर्शा उन्हीं के यहां होती है और यह मासिन राम मेगाले में इस्थित है मेगाले कहां पर है दोस्तो भारत में है सबसे बड़े घंटा घर का नाम क्या है तो the great well of Moscow Moscow से यहां पर है रूस की राजधानी दोस्तों तो यहां पर रूस में है सबसे बड़ा घंटा घर नेक्स्ट आता है सबसे बड़ा बंदरगाह सबसे बड़ा बंदरगाह कहां पर है दोस्तों सबसे बड़ा बंदरगाह तो न्यू अरब आपको याद रहना चाहिए सबसे बड़ा हवाई अड़ा साओधी अरब में है और खालिद हवाई अड़ा के नाम से इसको जाना जाता है खालिद हवाई अड़ा रियाद के नाम से इसको जाना जाता है दोस्तो नेक्स आता है सरवाधिक बुद्धिमान पसू किसको कह कः जाता है दोस्तों तो सरबाद एक बुद्द्धिमान पशू चिंपय जी को खा-घा को कहा जाता है जैसे आपने देखा होगा एक श्यआन जक्तिसोग मुटे और पहुत सारी एक्टिविटीज करता है जो आता है सबसे बड़ी मूर्ती सबसे बड़ी मूर्ती दोस्तों कहां पर है तो सबसे बड़ी मूर्ती इस्प्रिंग टैंपल बुद्धा इस्प्रिंग टैंपल बुद्धा लुसान हैं हैनान चीन में है Spring Temple बुद्दा और यहां इंडिया में जो सबसे बड़ी मूरती दोस्तों इस्थापित की गई है मूरती का नाम और उसकी उंचाई आप हमेंं कमेंट बॉक्स में बताएंगे दोस्तों सबसे बड़ा संग्रहालाई सबसे बड़ा संग्रहालाई है और ब्रिटिस संग्रहाल है तो ब्रिटेन होगा तो यहां लंदन में इस्थित है दोस्तों कहां पर इस्थित है लंदन में इस्थित है नेक्स आता है सबसे बड़ा पुस्तकाल है पुस्तकाल है की बात की जाती है तो सबसे बड़ा पुस्तकाल है से बड़ा चिडिया गर सबसे बड़ा चिडिया घर की यहां पर बात की जाती है सबसे बड़ा महाकब्य कौन सा है तो दोस्तो सबसे बड़ा महाकाब्य महाभारत है दोस्तो महाभारत सबसे बड़ा महाकाब्य है इसको जैसंगिता के नाम से भी जाना जाता है जब महाभारत की बात आती है तो पूरा भारत वर्स जूम उठता है कि महाभारत हमारा सबसे बड़ा बिश्व का सबसे बड़ा म नेशनल पार्क कनाडा बुलब फैलो बुडब फैलो नेशनल पार्क है जो कनाडा में इस्तित है सबसे बड़ा प्लैनेटोरियम सबसे बड़ा जो प्लैनेटोरियम है मिया जाकी है मिया जाकी जापान में है नेक्स आता है सबसे बड़ा राज प्रशाद सबसे बड़ा जो इमारत सबसे बड़ी जो कार्या लई इमारत है जो कार्या लेक में बदल चुकी है सबसे बड़ी कार्या लेक की जो इमारत है वो पेंटागन है पेंटागन पेंटागन जो है संयोक्त राज अमेरिका में है दोस्तों याद रखिएगा सबसे लंबा जो ब्रक्ष है जो सबसे उचा पसू जो है वह दोस्तो जिराफ है सबसे उचा पसू सबसे उचा पसू अपनी गर्दन के लिए प्रसिद्ध है दोस्तो उसकी गर्दन इतनी लंबी होती है कि वह सबसे उचा पसू होता है वह हाती से भी उचा निकल जाती है उसकी गर्दन नेक्स आता है सबसे बिसाल काई पसू सबसे बिसाल काई पसू नीली वेल है बिलू वेल उसको कहा जाता है यह समुंदर में पाई जाती है दोस्तो यह सबसे बिसाल काई पसू होती है यह सो हातियों के बराबर भी हो सकती है नेक्स्ट है दोस्तो सबसे बड़ा पक्षी सबसे बड़ा पक्षी सबसे तो दोस्तों यह थे 99 questions आपकी जो के बिश्वम है सबसे प्रथम सबसे बड़ा सबसे लंबा सबसे छोटा सबसे विसाल उस पर आधारित थे दोस्तों इन questions मैं से काफी questions एक्जाम में पूछे जाते हैं या अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों और चैनल पर पहली बार बिजिट करें तो चैनल को सबस्क्राइब करें और पास मैं बेल आइकन को अबसे दवाएं जिससे के आगे आने वाले सैसन का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप अपनी